काश कोई ऐसी सब्ज़ी हो जिसके साथ खाने के लिए ना roti बनाना पड़े, ना chawal बनाना पड़े। तो मेरे पास एक रेसिपी है, तो चलिए आइए मेरे वीडियो में बने रहिए लास्ट तक और देखिए कि मैं ऐसी कौन सी डिश बना रही हूँ जिसके साथ ना ही roti ये बनाना पड़ेगा और ना ही chawal बनाना पड़ेगा। तो मैं इसका नाम भी आपको आगे चल के वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले ये हम लोग क्या करेंगे कि जो आलू और प्याज होता है सिंपल हम वो लेंगे और उसे छीलना, काटना, पीटना सब चालू कर देंगे। और इसमें हम लोग गोभी भी डालेंगे, मटर भी डालेंगे। आपके पास अगर कोई और भी हरी सब्ज़ी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। आप ये मत सोचिए कि मैं मिक्स वेज बना रही हूँ या फिर कुछ भी, ना ना। तो ये एक सीक्रेट रहा कि मैं कौन सी डिश बना रही हूँ। तो अगर आपको जानना है तो आप मेरी वीडियो को होल्ड करके रहिए, मतलब पूरा देखिए लास्ट तक। तो हम लोग जो ये प्याज है उसे बारीकी बारीकी काट लेंगे, जिससे कि ये मतलब हम लोग को भूनने में इसे आसानी हो। मैं ये डिश अक्सर तभी बनाती हूँ जब मेरे घर में कोई ना हो या फिर मैं अकेले रहूँ। तो आज कुछ ऐसा ही है, ये मेरी मम्मी भाई सब कोई गया हुआ है शादी में। अब मैं हूँ, मेरी छोटी सी एक साल की बेटी है जो उतना कुछ खाती नहीं है, अनाज दूध ही ज़्यादा पीती है, हल्का फुल्का खाती है वो। तो बेसिकली मुझे खुद के लिए ही बनाना पड़ा, ये बनाना ही पड़ा खाना। लेकिन अब मैं सोच रही थी कि क्या बनाऊँ अकेले के, roti chawal सब्ज़ी, इतना सारा खाना अकेले अकेले बनाना बहुत हेडेक लगता है। तो फिर मैंने इसके लिए सोचा कि चलो कुछ ऐसी एक रेसिपी ये बनाई जाए कि ये मुझे roti chawal बनाने का उसके साथ में ज़रूरत ना हो और मतलब मैं सब कुछ खा भी लूँ, मतलब chawal roti ये सब कुछ मिला के खा भी लूँ, सब्ज़ी भी खा भी लूँ और मुझे ज़्यादा कुछ बनाने का ज़रूरत नहीं है। तो मैंने ये शॉर्टकट एक डिश, ये ये शॉर्टकट में एक डिश बनाई है। और ये और आप भी ये देखिए, जब भी आप घर पे अकेले रहे तो आप भी ये ये इस डिश का आनंद उठाए, क्योंकि क्या होता है कि अकेले के लिए खाना बनाना बहुत पहाड़ होता है। हम लोग ये सोचने लगते हैं फिर बर्तन होंगे, बर्तन धोना पड़ेगा, फिर उसके बाद इतना मेहनत करना पड़ेगा तब जाके खाने को मिलेगा। तो अकेले के लिए बनाना थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है, लेकिन क्या करें, अब पेट बिना खाए तो मानेगा नहीं। लेकिन अब अब हम लोग को थोड़ा ये अपना मेहनत कम लगे वो भी देख के बनाना है। तो ये रेसिपी बेस्ट है। और ऐसी मैं कई सारी ये रेसिपी लाते रहती हूँ, तो आप मेरी वीडियोस को ज़रूर देखा कीजिए, आपको पता चलेगा। और ऐसे भी रेसिपी वही अच्छा होता है जो हम लोग का समय और मेहनत दोनों बचाए। तो ये कुछ ऐसी ही रेसिपी है। हम देखिए मैं उसमें डाल डालने के लिए गोभी भी अच्छे से काट ली हूँ। इतना गोभी तो मैं नहीं उसमें डालूँगी। ये जो गोभी है मैंने थोड़ा सा सब्ज़ी ये मैं रात में बनाऊँगी, उसके लिए भी मैंने अभी काट लिया कि जब काट ही रही हूँ तो फिर काट लेती हूँ। तो फिर उसके बाद अब मैंने उसके लिए चॉपिंग करना स्टार्ट कर दिया था, तो अब मैं प्याज काट रही हूँ।
ये वैसे आप मुझे क्या कमेंट करके एक चीज़ बताइए कि कि आप जब भी घर पे अकेले रहते हैं तो आप अपने लिए क्या डिश बनाते हैं और क्या आपका मन करता है खुद के लिए खाना बनाने के लिए? मेरा तो बिल्कुल नहीं करा। इवन मैं एक, ये मतलब अभी शाम का समय है और मुझे चाय पीने का इतना मन हो रहा है, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि अकेले अकेले चाय बनाओ, फिर से उतना बर्तन होगा, फिर इतना ठंड में बर्तन धो तो थोड़ा आलस भी लग रहा है, थोड़ा ये सोच सोच के अजीब भी लग रहा है कि ठंड में एक आदमी के लिए उतना मेहनत। तो फिर इसके बाद मैंने सोचा कि चलो अपना मन डाइवर्ट करते, कुछ काम ही कर लेते, अपना ही काम कर लेते। तो बस मैं अपना काम लेके बैठ गई कि थोड़ा मन डाइवर्ट हो, लेकिन मेरा मन अभी भी उसी ओर है। तो अब देखते कि कब तक मैं बनाऊँगी अपने लिए चाय। तो देखिए अब इसमें थोड़ा सा हम लोग तेल ले लेंगे, तेल या रिफाइन कुछ भी आप ले सकते हैं। अब उसमें आलू, प्याज डाल के इसमें आप दो चीज़ ज़रूर डालिएगा, एक तो छोटी इलायची और एक ये दालचीनी। दालचीनी ये मैंने इसमें ऐड किया है, आप देख सकते हैं। तो इसमें मेरा आलू भी ये जल्दी ही भुन गया था और प्याज भी भुन गया। अब इसमें मैं थोड़ा सा चावल रखी थी फुला के, यही मेरा इसमें सीक्रेट था। तो इसमें मैं इसमें चावल थोड़ा सा फुला के रखी थी कि मैं आलू प्याज गोभी ये सब मैं डाल के बनाऊंगी। तो मैंने चावल को ही इसमें डाल दिया, थोड़ा सा मटर भी डाल दिया और अब इसमें सारे मसाले भी ऐड कर दिए। और इसमें पानी डाल के, पानी हमें कितना लेना है, जितना हम चावल लिए हैं उससे डबल हमें पानी लेना है। तो अब देखिए ये मेरा ये वेज पुलाव बोल लीजिए या फिर namkeen chawal बोल लीजिए, हम लोग इसे namkeen chawal बोलते हैं। तो ये namkeen chawal हम लोग बनाए थे। तो ये रेसिपी मेरे घर में सबको बहुत पसंद आती है। अब देखिए कितना खिला खिला हुआ और एकदम बहुत लजीज टेस्ट के साथ बना था। इसमें अगर थोड़ा सा और आपको एनहेंस करना है इसका फ्रेगनेंस तो इसमें घी डाल दीजिए, बहुत ही उभर के आता है। Hope so like the video, thank you.